हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी यहाँ पे देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन Clopitab टैबलेट के बारे में। जी हाँ, ये जो Clopitab टैबलेट है ना, खासकर डॉक्टर कब देते हैं, जब किसी को कह सकते हो ब्लड में खून का बहुत ज़्यादा थक्का जम जाता है। उस थक्के जमने से जो ब्लड की आर्टरीज होती हैं, वेन्स होती हैं, वो जाम हो जाती हैं। अब जाम हो जाती है तो हार्ट पे भी अफेक्ट करेगा, खासकर आपका स्ट्रोक की समस्या में भी आपका इसको रोकने के लिए दिया जाता है, हार्ट अटैक को भी रोकने के लिए दिया जाता है। क्यों? क्योंकि जब ब्लड में थक्का जम जाता है, खून का क्लॉटिंग हो जाती है, प्लेटलेट आपस में चिपक जाता है, तो उस दौरान हार्ट अटैक आने की और ब्रेन स्ट्रोक आने की समस्या रहती है। उस कंडीशन में यह टैबलेट बहुत ही अच्छा असर दिखाने का काम करेगी। तो आज हम जानेंगे इस Clopitab टैबलेट के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहाँ कहाँ देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस टैबलेट की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, Clopitab टैबलेट के अंदर अगर हम मेन कंपोजिशन की बात कर लेना तो यहाँ पे Clopidogrel, जी हाँ Clopidogrel एक तरीके से कह सकते हो यहाँ पे पचहत्तर एम जी के अमाउंट में मिला होगा। ल्यूपिन लिमिटेड द्वारा ये बनाई जाती है, जो कि एक बहुत मानी जानी फार्मा कंपनी है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और एक स्ट्रिप में टोटल पंद्रह ये टैबलेट आ जाती है, जिसकी कीमत सौ रुपए के आसपास मिल जाती है। बात करेंगे इसके यूजेस की, तो जैसा कि हमने बताया ये जो टैबलेट है ना, आपका ब्लड वेसल्स में जो ब्लड की क्लॉटिंग हो जाती है, खून जम जाता है, खून का थक्का जम जाता है, उस थक्का को जमने जमने नहीं देती, एक तरीके से ब्लड को थिन करने का काम करती है, ब्लड क्लॉट को प्रिवेंट करने का काम ये टैबलेट कर देगी। साथ ही साथ आपका ब्लड जो क्लॉट हो रहा था उसको अगर हमारा बनने नहीं देगी तो आपका जो हार्ट अटैक की चांसेस हैं, स्ट्रोक होने के चांसेस हैं, उस चांसेस को घटाने का और कम करने का काम भी ये Clopitab टैबलेट कर देगी। साथ ही साथ ये मेडिकेशन आपका हार्ट के प्रोटेक्शन को यहाँ पे कह सकते हो बढ़ाने का काम करती है, हार्ट को प्रोटेक्ट करती है, क्योंकि हार्ट में क्या होता है, प्रॉपर ब्लड का सप्लाई नहीं होगा तो ब्लड प्रेशर होगा, हार्ट अटैक आने की चांसेस हैं, हार्ट में बहुत ज़्यादा दर्द, एंजाइना वंजाइना की समस्या हो सकती है। तो ओवरऑल हार्ट के पेशेंट के लिए और ब्रेन स्ट्रोक को बचाने के लिए ये टैबलेट बनाई गई है और डॉक्टर उन्हीं को देते भी हैं। फिर अगर हम बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है, तो ये जो Clopitab टैबलेट ना, एक तरीके से एंटी प्लेटलेट एक्शन शो करेगी या ब्लड थिनर की तरीके से ये मेडिसिन काम करेगी। मतलब जो प्लेटलेट आपस में चिपक जाती है और चिपक करके खून का थक्का जमा देती है, उसी को चिपकने नहीं देती, एंटी प्लेटलेट एक्शन शो करेगी और ब्लड को पतला करने के लिए ये मेडिकेशन जानी जाएगी। साथ ही साथ ये प्लेटलेट को हमारा कह सकते हो चपकने से रोकेगी, स्टिक होने से रोकेगी, जिससे क्या होता है ब्लड का क्लॉट नहीं होगा और ब्लड का क्लॉट नहीं होगा तो आपका हार्ट अटैक का चांस कम हो गया, स्ट्रोक का चांस हो कम हो गया और आपका सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, इसी तरीके से ये काम करती है। फिर अगर हम बात करेंगे डायरेक्शन फॉर यूज, कैसे यूज करना है, तो कोशिश कीजिए एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ले लीजिए, वो आपकी कंडीशन के हिसाब से आपको डोज बताते हैं। वैसे ही लोगे तो ज़्यादा सही है। और होली से सॉल्व करना होता है, चीव क्रस या ब्रेक करके नहीं खाना होता। फिर बात करेंगे प्रिकॉशन, क्या सावधानियां रखनी है। बच्चों की पहुंच से दूर रखें, इस्तेमाल करने से पहले लेबल का डायरेक्शन अच्छे से जरूर पढ़ें। इसे खाने के बाद अल्कोहल का कंजप्शन न करें क्योंकि हानिकारक हो सकता है। और जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से उससे ज़्यादा बार बार नहीं लेना चाहिए। फिर बात करेंगे इसके साइड इफेक्ट। देखो साइड इफेक्ट कब होगा, जब आपने डॉक्टर से सलाह नहीं ले लिया, खुद से बार बार ज़्यादा ले लिया, या आपको कभी कभी सूट नहीं करता, तो ब्लड को इतना पतला पतला कर देगा कि भैया नाक वाक से भी कभी कभी ब्लीडिंग आ जाती है। कभी कभी ब्लड आपका कह सकते हो कहीं पे कट what हुआ तो ब्लड जल्दी क्लॉट ही नहीं हुआ क्योंकि आपने दवाई खा रखी है, क्लॉट होने से रोकता है, ठीक है। तो वो उसका डिसएडवांटेज हो गया कि चोट वोट लग गई तो खून बहता ही रहेगा, क्लॉटिंग नहीं होगी, तो ये इसका ये साइड इफेक्ट हो सकता है। बाकी अगर बात करते हैं प्रिकॉशन, ध्यान देना ही है, क्या कैसे यूज करना है, काम करने का तरीका क्या हुआ, इस्तेमाल कहाँ कहाँ करते हैं, एज वेल एज बात करते हैं क्या क्या मिलता है, कितने की आती है, कौन बनाता है, सारी जानकारी, संपूर्ण जानकारी इस Clopitab टैबलेट की हमने आपको दी। उम्मीद होगी जानकारी समझ में आई होगी। इसी तरीके से ढेरों हार्ट का दवाई है या फिर किसी भी रोग की दवाई होती है, सबकी दवाई आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। चैनल को विजिट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक Share सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। Thank you so much, all the very best.